क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए AD Education चैनल को और साथ में दबाइए घंटी के आइकन को यानी बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो की जानकारियाँ सबसे पहले पाने के लिए।
सभी शिक्षकों को मेरा नमस्कार। आप इस समय देख रहे हैं N I O S D El Ed video lecture series. इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ में N I O S D El Ed syllabus के हर टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है। इससे पहले के सभी लेक्चर्स देखने के लिए आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन है, उसमें एक लिंक दे रखी है, उस पर क्लिक करके सारे वीडियो लेक्चर पहले के देख सकते हैं। आज हम इस लेक्चर में कवर करने जा रहे हैं हमारा अगला टॉपिक जो कि है कोर्स 501 ब्लॉक 2 का इकाई 5 का टॉपिक 5.3.4, जिसका नाम है shikshakarmee परियोजना। अब shikshakarmee के बारे में आप सभी कहीं ना कहीं परिचित हैं, आपके साथ काम करने वाले आपके कलीग हैं और जानते हैं सब इसी के बारे में। अब इसकी शुरुआत कैसे हुई, क्या इसका रहा, ये हम जानेंगे। तो shikshakarmee परियोजना जो थी एक शैक्षणिक कार्यक्रम है जिसे सबसे पहले राजस्थान सरकार ने 1987 में शुरू किया था और इसके लिए उसने स्वीडिश इंटरनेशनल डेवलपमेंट अथॉरिटी से मदद ली, सहायता ली और उसकी मदद से shikshakarmee बोर्ड के माध्यम से यह परियोजना जो थी, shikshakarmee परियोजना, उसे चलाया गया। अब परियोजना के अंतर्गत जो चलाने का एक तरह से मुख्य कारण ये था कि शिक्षकों की, अध्यापकों की जो अनुपस्थिति थी, यानी कि अध्यापक स्कूल में पढ़ाने के लिए उपस्थित नहीं होते थे, जिससे कि जो प्रारंभिक शिक्षा का कार्यक्रम था, उसके सार्वजनिकीकरण का कार्यक्रम था, यानी कि इसको लोगों तक, जन जन तक पहुंचाना था, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन करना था, तो वो उस काम में बड़ी परेशानी आई। तो इस वजह से एक प्राथमिक ये व्यवस्था की गई कि जो प्राथमिक विद्यालय का कोई भी अध्यापक है उसे एकल अध्यापक, एक एकल अध्यापक विद्यालय है, यानी कि वन टीचर स्कूल जो है, उसमें स्थापित करने का विचार किया गया। और ऐसा सा-, और ऐसा किया गया कि उनके साथ दो स्थानीय व्यक्ति, स्थानीय निवासी काम करेंगे जो कि कहलाएंगे shikshakarmee, उनकी सहायता करेंगे। तो इस तरह से ये जो स्थानीय निवासी थे जो अध्यापकों की सहायता के लिए लगाए गए, उन्हें ही कहा गया shikshakarmee। तो इस तरह से ये शुरुआत हुई। अब स्थानीय व्यक्ति जो नियुक्त किए गए थे अध्यापकों के साथ में, उसके लिए कोई उन्हें विशेष शैक्षणिक आवश्यकता की आवश-, ज़रूरत नहीं थी, ऐसा उस समय प्रावधान किया गया था। ये ज़रूरत नहीं समझी कि उन्हें कोई विशेष आवश्यकता है, अ, अ, किसी तरह के शैक्षणिक योग्यता की। हाँ, ये बात ज़रूर थी कि उनके लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था की गई और कुछ, अ, शैक्षणिक सहायता, यानी कि जो शैक्षिक सहायता है, यानी कि एजुकेशनल जो हेल्प है, वो दी गई, जिससे कि वो अध्यापक के रूप में उनके कार्यों में हेल्प कर सकें, प्रभावी रूप से सहायता कर सकें। अब इस परियोजना के जो मुख्य उद्देश्य थे वो इस प्रकार थे।
जो प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकरण के लिए उन्होंने प्रारंभिक जो सार्वत्रिकरण था प्रारंभिक शिक्षा का, एक इसे एक संयुक्त प्रोग्राम समझा गया, संयुक्त कार्यक्रम समझा गया, कंपोजिट प्रोग्राम जिसे कहते हैं, कह सकते हैं, जिसके अंतर्गत इस बात पर ध्यान दिया गया कि छः से चौदह वर्ष तक के जो सभी बच्चे हैं उनके लिए जो प्राथमिक शिक्षा है वो उपलब्ध हो आसानी से, और जो सीखने के का न्यूनतम न्यूनतम स्तर की जो शिक्षा है, यानी कि जो मिनिमम लेवल ऑफ लर्निंग है, वो उन्हें आसानी से और सभी के लिए एक यूनिवर्सलाइज वे में उपलब्ध हो। तो ये पहला उद्देश्य था इसका। शिक्षा प्रणाली का अभिमुखीकरण जिससे महिलाओं की समानता उसके सशक्तिकरण के उद्देश्यों की पूर्ति हो सके। तो शिक्षा प्रणाली के बारे में एक ओरिएंटेशन देना, जानकारी देना, जिससे महिलाओं की इक्वालिटी यानी कि उनको भी, महिलाओं को भी समान स्तर दिया, स्थान दिया जाए इसमें, और उनके जो सशक्तिकरण था उनको मजबूत बनाना था, ये इसका उद्देश्य था। प्रौढ़ तथा निम्न सामाजिक वर्गों और निर्जातीय समुदाय तथा समाज के सबसे गरीब वर्गों के बच्चों को समान शैक्षिक अवसर प्रदान करना भी इसका एक उद्देश्य था। तो सिंपल पॉइंट है कि जो समाज के ऐसे निम्न वर्ग कहे जाते थे या ऐसे निर्जातीय समुदाय थे या जो आर्थिक रूप से संपन्न नहीं थे, प्रौढ़ प्रौढ़ों के लिए विशेषकर एडल्ट्स के लिए समान शैक्षणिक अवसर उपलब्ध हों, ऐसी भी व्यवस्था करने का उद्देश्य इसका था। अगला पॉइंट देखा है, कम पंजीयन की मुख्य समस्या तथा बच्चों के उच्च ड्रॉप आउट पर विशेषकर लड़कियों के समस्या पर काबू पाना। तो जो ड्रॉप आउट की समस्या थी, यानी कि पहली तो ये कि जो कम पंजीयन कम होते थे, यानी कि एडमिशन्स कम होते थे, और उसके बाद अगर एडमिशन हो जाते थे तो बच्चे छोड़ देते थे बीच में, तो वो ड्रॉप आउट्स की जो समस्या थी, स्पेशली जो लड़कियों के साथ ज़्यादा होता था, तो ऐसी समस्याओं पर काबू पाना भी इनका उद्देश्य था। तो ये उद्देश्य थे परियोजना के। यही प्रश्न बन सकता है कि परियोजना के उद्देश्य बताएँ shikshakarmee परियोजना के। इससे पहले का क्वेश्चन जो बन सकता था कि shikshakarmee परियोजना कैसे शुरू हुई, तो वो हम पहले स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया किस तरह से शुरू हुई है, क्या कारण था इसका। तो ये संभावित क्वेश्चन है, ये भी आप साथ साथ में समझते जा रहे हैं। और अगले अग, अब हम बढ़ते हैं आगे कार्यनीतियों की तरफ। इस परियोजना के अंतर्गत निम्नलिखित कार्यनीतियाँ अपनाई गईं। shikshakarmee परियोजना के पुनरीक्षण के लिए एसआईडीए द्वारा एक मॉनिटरिंग मिशन नियुक्त किया गया। तो इस पूरी परियोजना के देखरेख के लिए एक तरह से दोबारा इसके निरीक्षण के लिए और जांच के लिए एक तरह से एक एक उसको एक मॉनिटरिंग मिशन नियुक्त किया गया इसके लिए, मतलब इसके निरीक्षण के लिए एसआईडीओ के द्वारा, स्वीडिश अथॉरिटी के द्वारा, जो साल में दो बार इस परियोजना की प्रगति की जांच करता था। यानी कि साल में दो बार इसकी चेक किया जाता था कि किस स्तर पर यह परियोजना चल रही है और किस तरह से काम कर रही है। अगला पॉइंट था क्षेत्र अनुभवों और आपसी सहमति से निर्णयन पर आधारित प्रावधियाँ विकसित करना। अब जो लोकल एक्सपीरियंसेस थे, यानी कि जो क्षेत्र विशेष के आधार पर जो अनुभव होते थे और एक तरह से एक दूसरे के अंडरस्टैंडिंग से, समझदारी से कुछ अच्छे निर्णय लेना जिससे कि कुछ बेहतर इसमें फ़ायदा मिल सके शिक्षा के क्षेत्र में। तो ऐसा दूसरा पॉइंट दिया गया है। अधिक से अधिक विकेंद्रीकरण और समुदाय की भागीदारी। तो विकेंद्रीकरण से देखिए, डिसेंट्रलाइज करने से फ़ायदा ये होता है कि काम अच्छे से बढ़ जाता है और जल्दी हो पाता है और अच्छे से हो पाता है। और जो समुदाय रहता है इसमें सभी समुदाय के लोग रहते हैं, सभी जो इसमें काम कर रहे हैं उनको एक तरह से काम करना पड़ता है मिलजुल के, जिससे ये चीज़ हो जाती है। तो इस बात पर भी इसका ध्यान दिया गया विकेंद्रीकरण और समुदाय की भागीदारी पर। अभिगम्यता की दृष्टि से लिंग और सामाजिक संवेदनशीलता को समर्थन। तो सीखने की जो दिशा में सबसे महत्वपूर्ण था कि किसी भी आधार पर भेदभाव ना हो, जो सामाजिक और जो लड़का लड़की में अंतर हो या कुछ भी हो, इसी आधार पर एक सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी पैदा की जाए, एक संवेदनशीलता रहे और लोग इस पर ध्यान दें, इसमें ना पढ़ें और इसके प्रति पॉजिटिव रहें, समर्थन करें इसका कि ये सही नहीं है और सही चीज़ को अपनाएँ। तो ये कार्यनीतियाँ इसमें बताई गई हैं। इसके बाद कार्यान्वयन के बारे में बताया गया है कि परियोजना निर्देशक के साथ राजस्थान सरकार और स्वयंसेवी संस्थाएँ आपस में मिलकर ये कार्य करती थी। तो राजस्थान सरकार और स्वयंसेवी संस्था दोनों ने इसमें सहयोग किया, जो शिक्षा कर्मियों के लिए एक प्रशिक्षण का डिज़ाइन करती थी, यानी कि एक कार्यक्रम डिज़ाइन करती थी कि किस तरह से शिक्षा कर्मियों को ट्रेनिंग दी जानी है। आज भी वही होता है कहीं ना कहीं, एक आयोजित किए जाते हैं तरह तरह के कार्यक्रम, प्रोग्राम्स रहते हैं जिससे कि शिक्षाकर्मी ट्रेनिंग ले सकें और इसके अतिरिक्त शिक्षा कर्मियों का जो भी विकास हो सके वो सीख सकें, वो हो सके। और इसके अतिरिक्त इनके निरीक्षण की भी व्यवस्था की जाती है, किस तरह से प्रशिक्षण जो दिया जा रहा है वो सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। इस परियोजना इस परियोजना के उद्देश्यों की पूर्ति हेतु जो ग्रामीण क्षेत्र थे उसमें जो कहना चाहिए जो सुविधाओं से वंचित वर्ग थे, जो इन सुविधाओं तक उन तक नहीं पहुंचती थी, उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कई तरह के शैक्षणिक प्रयास किए गए, शैक्षिक प्रयास किए गए, बहुत से कोशिशें की गई, जिसे पंचायत समिति, शिक्षाकर्मी सहयोगी, विषय विशेषज्ञ और स्वयंसेवी संस्थाएँ तथा ग्रामीण समुदाय का पूरा समर्थन अनिवार्य था, ऐसा बताया गया और ऐसा हुआ। इन सभी समितियों का इनका सहयोग लिया गया। तो ये कार्यान्वयन कुछ इस तरह से किया गया, जो उसमें बताया गया है कैसे प्रशिक्षण डिज़ाइन किया गया, कैसे संस्थाओं ने और शिक्षाकर्मी सहयोगियों ने और कई लोगों ने इसमें सहयोग करके इसको एक कार्यान्वयन किया, इसका इसको एक्टिविटी में लाया। इसके बाद बताए गए हैं क्रियाकलाप। इस परियोजना के मुख्य कार्यकलाप नीचे दी गई सारणी से स्पष्ट हो जाते हैं, आप देख लीजिए फ्रंट में आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। पहला पॉइंट इसमें डे केंद्र। अब डे केंद्र मतलब कि जो विद्यालय ऐसे शिक्षाकर्मियों, जब जो विद्यमान प्राथमिक विद्यालय शिक्षाकर्मियों द्वारा चलाए जाते थे और उन्हें ही डे केंद्र माना जाता था।
कुछ ऐसे विद, विद, प्राथमिक विद्यालय शिक्षा कर्मियों के द्वारा जो चलाए जाते थे उन्हें डे केंद्र का नाम दिया जा गया। परिहार पाठशाला, जब बच्चे किसी कारणवश डे केंद्रों पर पढ़ने नहीं आ सकते थे तो रात के समय उनको पढ़ने की सुविधा थी, वो आ सकते थे, तो उन्हें परिहार पाठशाला कहा जाता था। परिहार या परिहार पाठशाला कह सकते हैं हमने। महिला प्रशासन के प्रकाशन केंद्र, इस परियोजना के अंतर्गत इस बात पर बल दिया कि जो महिला शिक्षा कर्मियों की है उनकी भर्ती की जाए और महिला प्रशिक्षण, महिला शिक्षा कर्मियों के प्रशिक्षण के केंद्र स्थापित करने से होता था और इन केंद्रों को महिला प्रकाशन केंद्र कहते थे। तो इस तरह से जो महिलाओं शिक्षा कर्मियों को भर्ती और प्रशिक्षण के जो केंद्र थे उन्हें महिला प्रकाशन केंद्र कहा गया। ये स्थानीय महिलाओं को शिक्षा कर्मियों कर्मियों का जो प्रशिक्षण होता था वो देते थे। अब संगठित उपागम यानी कि एक सर्वेक्षण से स्पष्ट हुआ कि चौदह वर्ष तक की आयु के तक के जनजातीय और रेगिस्तानी जो ब्लॉक हैं यानी कि उनमें साठ प्रतिशत बच्चे शारीरिक निर्योग्यताओं से पीड़ित हैं और इनका ध्यान रखने के लिए शिक्षा शिक्षाकर्मी परियोजनाओं में इन बच्चों को डाला गया था। तो संगठित उपा, उपागम में इस बात पर दिया गया कि जो ऐसे इलाकों में बच्चे रह रहे हैं जो शारीरिक रूप से परेशान हैं, निर्योग्य हैं और इनका ध्यान रखने के अंतर्गत इसको शिक्षाकर्मी परियोजना में जोड़ दिया गया था इन बच्चों को। तो ये क्रियाकलाप इसमें किए गए। ये संबंधित प्रश्न इसमें बन सकता है कि क्रियाकलापों के बारे में बताइए शिक्षाकर्मी परियोजना के, और इससे ऊपर एक क्वेश्चन बन सकता है कि शिक्षाकर्मी परियोजना का कार्यान्वयन किस प्रकार किया गया। तो कार्यान्वयन हमने इससे पहले पढ़ा, मैंने वीडियो के दौरान क्वेश्चंस ऊपर बताए हैं, उनके पॉइंट्स के ज़रिए नीचे आंसर्स अपने आप दिए गए हैं जो मैं साथ में एक्सप्लेन भी किए हैं, तो आप वो ज़रूर देखते जाएं साथ साथ में। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि है 5.3.5 प्रारंभिक शिक्षा के संबंध में जो महाराष्ट्र सरकार थी उसके द्वारा चलाई गई विभिन्न परियोजनाएं, एक केस अध्ययन। 5.3.5.1 में जो टॉपिक पॉइंट बताया गया वो है सामाजिक रूप से वंचित बच्चों के लिए परियोजना, जो पहली परियोजना बताई गई है। तो सामाजिक रूप से वंचित जो बच्चों के लिए परियोजना थी उसके अंतर्गत ये बताया गया है जो अनुसूचित जाति, जनजाति, खानाबदोश जाति, ऐसी तरह की जो अन्य जातियाँ थी जो पिछड़े जाति की श्रेणी में इनको रखा गया और, और भी कोई थी जो इसके अंतर्गत आती थी, उसके लिए महाराष्ट्र सरकार ने बहुत से सुविधा और परियोजना एक तरह से चलाई जिससे लड़के लड़कियों को लाभ मिल सके। तो पहली थी, पहले में पॉइंट बताया गया कि दसवीं कक्षा तक इनको मुफ्त छात्र छात्रवृत्ति दी जाती थी, माफ़ कीजिएगा, छात्रवृत्ति आपको पता ही है सब क्या होती है। और दूसरा पॉइंट है मुफ्त ड्रेस और किताबें दी जाती थी, बोर्डिंग हाउसेस बनाए गए इनके लिए रहने और सारी चीज़ों की व्यवस्था रहती थी। राजकीय तथा गैर राजकीय जो गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट एजेंसी थी उनके लिए हॉस्टल की व्यवस्था की गई इसके संबंध में।
एनसीईआरटी ने एक ऐसे राष्ट्रीय प्रतिभा खोज बोर्ड को बनाया जो कि अनुसूचित जाति जनजाति के बच्चों को माध्यमिक शिक्षा पूर्ण करने के पश्चात छात्रवृत्ति प्रदान करता था। तो ऐसा बोर्ड गठित किया गया। उसके बाद उपस्थिति यानी कि अटेंडेंस के लिए, आने के लिए, विद्यालय में उपस्थित होने के लिए इनको कुछ भत्ता दिया जाता था पैसों के रूप में। उसके बाद आश्रम विद्यालयों की स्थापना की। आश्रम विद्यालय जो S C S T candidates थे या जातियों के बच्चों के लिए आश्रम विद्यालय स्थापित किए गए, जो कि गुरुकुल पद्धति पर थे एक तरह से, और उनमें रहने खाने की व्यवस्था हुआ करती थी। बुक बैंक स्कीम बनाई गई जो जहाँ पर बुक्स आसानी से मिल जाती थी, सेशंस के लिए पढ़ सकते थे उनको, और बुक्स का कोई पैसा नहीं देना होता था। तो ये फ़ायदा मिला इसमें, ये योजना चलाई गई। तो ये सब पहला इसमें बताया गया है कि सामाजिक रूप से जो वंचित बच्चे थे विभिन्न जातियों के, पिछड़ी जातियों के, उनको किस तरह से फ़ायदा दिया गया, क्या-क्या बताया गया, क्या-क्या योजनाएं थी। तो सिंपल पॉइंट है, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप समझ सकते हैं। यही इसका क्वेश्चन बन सकता है कि सामाजिक रूप से बच्चे वंचित बच्चों के लिए क्या परियोजनाएं चलाई महाराष्ट्र सरकार ने। तो इस लेक्चर को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आगे हम लड़कियों के लिए जो परियोजनाएं चलाई हैं महाराष्ट्र सरकार ने, उसको नेक्स्ट टॉपिक में कवर करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो तब तक आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक इस चैनल को नहीं किया है तो।